नमस्कार, अवध विश्वविद्यालय डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी में नई शिक्षा नीति new education policy के अंतर्गत BA BSc BCom first semester के जो एग्ज़ाम होने हैं उनका एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा, मॉडल क्वेश्चन पेपर किस आधार पे होगा, उसकी बात करते हैं। तो अवध यूनिवर्सिटी ने ये नोटिस निकाला था जब new education policy यहाँ पे इम्प्लीमेंट हुई थी, तो उस समय ये नवंबर में ही परीक्षा नियंत्रक की देखिए यहाँ पे साइन है, तो उनकी साइन वाला ये नोटिस निकाला गया था जिसमें ये था कि नई शिक्षा नीति के प्राविधानों के क्रम में स्नातक प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा के संदर्भ में प्रश्न पत्रों के प्रारूप एवं परीक्षा व्यवस्था संबंधी अस्थायी दिशा निर्देश संलग्न करके प्रस्तुत है। तो ये सारे कॉलेजेस को और परीक्षा नियंत्रक कार्यालय को और अन्य अन्य जगहों पे ये चीज़ भेजी गई थी। तो इसमें परीक्षा का जो प्रश्न पत्र का प्रारूप है उसके बारे में इसमें बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं। हम आपको इसकी मेजर जो बातें हैं, एग्ज़ाम का आपके पैटर्न क्या होगा, क्योंकि उसमें बड़ा घुमा के पैटर्न दिया हुआ है, न मेरे समझ में आ रहा है ना आपके समझ में आ रहा होगा। पॉइंट वाइज इसकी बातें समझते हैं, इनका क्या कहने का मतलब है। सबसे पहला पॉइंट है, सभी विषयों यथा तीन मेजर विषय, एक इलेक्टिव विषय, एक वोकेशनल विषय एवं एक अनिवार्य को करिकुलर विषय से संबंधित प्रत्येक प्रश्न पत्र की परीक्षा 100 अंक के सापेक्ष संपन्न कराई जाएगी। प्रायोगिक विषयों से संबंधित प्रायोगिक कार्य की परीक्षा भी 100 अंकों की होगी। इसको आपको कोई खास समझने की ज़रूरत नहीं है। कुल मिला के यहाँ पे आप भी जानते होंगे, पढ़ रहे हैं तो आपके टोटल छः सब्जेक्ट्स हैं, जिनमें से तीन आपके मेजर हैं, एक इलेक्टिव है, एक वोकेशनल है और एक जो है को करिकुलर है। तो ये जो है वो पेपर का ये कह सकते हैं कि इतने आपके पेपर्स हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ की ये है कि तीन जो मेजर सब्जेक्ट हैं, जो भी मेजर सब्जेक्ट हैं और एक इलेक्टिव जो आपका सब्जेक्ट है, तो उसमें आपका क्वेश्चन पेपर जो आएगा वो 75% क्वेश्चन पेपर आपका आएगा और 25 इंटरनल असेसमेंट है, 25 आपको कॉलेज प्रैक्टिकल या क्लास परफॉर्मेंस के आधार पे देने का प्रावधान है। बाकी 75% के लिए प्रावधान ये है कि एग्ज़ाम के आधार पे, एग्ज़ाम जो आपका होगा रिटन एग्ज़ाम, उसी के आधार पे 75% मार्क्स दिए जाएंगे। पहले ये रेशियो 70-30 का होता था और बीए वगैरह के कुछ सब्जेक्ट में 100 का ही रहता था, उसमें प्रैक्टिकल नहीं होता था, लेकिन 25 यहाँ पे कॉलेज अपने तरफ से दे सकता है, कॉलेज को छूट दी गई है क्लास परफॉर्मेंस के नाम पे या इंटरनल असेसमेंट के नाम पे। उसमें जो है बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे उसमें उन्होंने अलग अलग क्राइटेरिया दे रखा है कि अटेंडेंस होनी चाहिए, असाइनमेंट और असाइनमेंट प्रेजेंटेशन के लिए पाँच अंक हैं, उनमें से मिड सेमेस्टर के पंद्रह अंक हैं और मिड सेमेस्टर टेस्ट के मूल्यांकन परीक्षा संबंधी अन्य, ये ये बहुत सारे उसमें फैक्ट हैं कि उस हिसाब से वो ट्वेंटी फाइव मार्क्स वो दिए जा सकते हैं। अगला जो महत्वपूर्ण बात है हमारी क्वेश्चन पेपर को लेकर, क्योंकि डेट शीट आपकी आ गई है चौदह फरवरी से आपके, माफ़ कीजिएगा चौदह मार्च से आपके एग्जाम होने हैं, तो उसमें दिया गया है कि तीन मेजर विषयों और एक इलेक्टिव विषय के बाह्य मूल्यांकन से संबंधित पचहत्तर अंकों की परीक्षा से या के लिए व्यवस्था निम्नानुसार होगी। पहला पॉइंट साफ साफ दिया गया है कि यह परीक्षा प्रत्येक सेमेस्टर के अंत में है, तो यह आम बात है, वो सेमेस्टर वाली परीक्षा आपकी करवाई ही जा रही है। मुद्रित प्रश्न पत्र के माध्यम से होगी, प्रिंटेड क्वेश्चन पेपर आपके हाथ में मिलेगा, कॉपी पे आपको उसका उत्तर देना होगा। प्रारूप समझते हैं। प्रारूप साफ साफ दिया गया है कि मैक्सिमम मार्क्स जो है 75 रहेगा। प्रत्येक विषय के प्रश्न पत्र के लिए परीक्षा की अवधि तीन घंटे होगी। थोड़ी सी ये बात ध्यान दीजिएगा, इसके पहले मैंने एक वीडियो डाला था नई शिक्षा नीति के प्रश्न पत्र के लिए मॉडल पेपर की बात की थी, तो काशी विद्यापीठ का वो मॉडल पेपर था, तो वहाँ पे समय का एक मानक जो दिया हुआ है डेढ़ घंटे का है। यहाँ पे राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी में तीन घंटे की परीक्षा होगी। प्रश्न पत्र द्विभाषीय अर्थात हिंदी एवं इंग्लिश में रहेगा, लैंग्वेज दोनों रहेगी। प्रश्न पत्र तीन खंडों में डिवाइड होगा, खंड अ, खंड ब और खंड स। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। खंड अ में दस क्वेश्चन रहेंगे और आ, सारे के सारे क्वेश्चन दो दो नंबर के रहेंगे, पचास शब्द में आपको उसका उत्तर देना होगा, मतलब आप बीस नंबर इसका हो गया। खंड ब में आठ क्वेश्चन रहेंगे जिनमें से पांच प्रश्नों के उत्तर देने होंगे दो सौ शब्दों में, और सात नंबर का हर क्वेश्चन रहेगा। ठीक, ये अति लघु उत्तरीय दस क्वेश्चन रहेंगे, आठ क्वेश्चन रहेंगे लघु उत्तरीय, और अगले चार क्वेश्चन होंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो 500 शब्दों में आपको लिखना होगा, जिनमें से चार जो लघु उत्तरीय, माफ कीजिएगा, चार जो दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन है आपको, उनमें से सिर्फ दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, बाकी क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करने हैं। मैं आपको जो इस समय दिखा रहा हूँ आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर से समझिए, अति लघु उत्तरीय प्रश्न में दस क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे जो कि दो दो नंबर के होंगे, बीस नंबर का ये हो गया। खंड ब या सेक्शन बी में आठ क्वेश्चन आएंगे जो कि लघु उत्तरीय शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है, इनमें से आपको पांच प्रश्नों के उत्तर देने हैं। You have to answer any five questions out of eight questions, जो कि 200 शब्दों में आपको उत्तर देना रहेगा। हर क्वेश्चन यहाँ पे सात अंक का रहेगा, तो यहाँ पे पाँच सते पैंतीस नंबर का ये हो गया, बीस नंबर का ऊपर हो गया, तो ये दोनों मिला के फिफ्टी फाइव मार्क्स हो गए। और नीचे दो क्वेश्चन आपको करने हैं लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में से, तो दो क्वेश्चन करेंगे दस दस नंबर के ये हैं, तो बीस नंबर वो हो गया, तो fifty five plus twenty seventy five number यहाँ से कंप्लीट है। तीन घंटे का समय है, समयावधि टाइम ड्यूरेशन थ्री आवर्स का है। उसके हिसाब से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन बहुत कम भी नहीं है। आपको अपनी हैंड प्रैक्टिस होगी आपकी राइटिंग की, तभी आप कंप्लीटली लिख पाएंगे अगर आपने पढ़ाई करी हुई है तो। तो मैं समझता हूँ आपका प्रारूप क्लियर हो गया होगा। मैंने काशी विद्यापीठ का प्रारूप बताया था, उससे ये अलग है, कुछ क्वेश्चंस अलग हैं। मतलब, उन, उसमें क्या था कि वहाँ उन्होंने कोई अल्टरनेटिव नहीं दिया है, जैसे उन्होंने सेक्शन बी में जितने क्वेश्चन दिए करना ही करना है, लेकिन आपको आठ में से पाँच ही क्वेश्चन करना है। तो you have a benefit, you have a positive point of that. तो आपको इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है।
आपको इसी प्रारूप के हिसाब से क्वेश्चन पेपर मिलेगा एग्जामिनेशन हॉल में और इसी के आधार पे आपको इसका उत्तर देना है। इसके अलावा जिन विद्यार्थियों का अगर ये सवाल है सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर के विद्यार्थी, उनका परीक्षा का प्रारूप क्या होगा, अगर आप पैटर्न जानना चाह रहे हैं तो एक बात आ, तो आपको पता होनी चाहिए कि सेकेंड ईयर का जो है प्रारूप मिल नहीं सकता क्योंकि लास्ट ईयर एग्जाम नहीं हुआ था। और जो फाइनल ईयर में विद्यार्थी हैं तो उन्होंने जैसे फर्स्ट ईयर का दिया है, सेकेंड ईयर का जैसे दिया है, वही उनके पेपर का प्रारूप रहेगा। तो यहाँ पे दिक्कत सिर्फ और सिर्फ उनको थी जो कि नई शिक्षा नीति new education policy के तहत पहली बार सेमेस्टर वाइज जो एग्जामिनेशन है, जो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी जो ऑर्गेनाइज करवा रही है, तो पहली बार आप ये एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो प्रारूप की थोड़ी सी समस्या है। तो आपका जो एग्ज़ाम का पैटर्न है वो अब आपको पता चल चुका है, आप उसी के हिसाब से अपनी प्रिपरेशन करिए और आपको उसी के हिसाब से आंसर करना है। जो short very short type question है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, उनमें ज़्यादा समय आपको नहीं बर्बाद करना होगा। बड़े जनरल उसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे, अगर आपको वो आता है तो आता है, नहीं आता है तो नहीं आता है। मतलब उसके very short very short term में फिफ्टी वर्ड्स में आपको उसका आंसर करना होगा। आठ क्वेश्चन जो आएंगे जिनमें से पाँच करना रहेगा वो लघु उत्तरीय दो सौ शब्द लिखना होगा, एक या दो पेज आप लिख सकते हैं। जो पाँच सौ पेज है उसके लिए दो प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे तो आपको उसका उत्तर देना है। ये है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी का ये परीक्षा का प्रारूप। मैंने बताया कि हर सब्जेक्ट सौ नंबर की होंगी। को करिकुलर की बात हो रही है, अगर को करिकुलर की बात करें तो को करिकुलर वाला जो आपका एग्जाम होगा वो ओ एम आर पे होगा। क्वेश्चन बुकलेट आपको मिलेगी और ओ एम आर मिलेगा, उस पर आपको प्रश्नों का उत्तर देना होगा। हर क्वेश्चन के साथ चार विकल्प दिए जाएंगे, एक विकल्प सही होगा, सही विकल्प जो होगा ओ एम आर में उसके सामने गोला भरना है। ओ एम आर आप ध्यान से भरिएगा, आपको इसके पहले अगर आपने भरी है तो पता है, मतलब ओ एम आर में क्वेश्चन नंबर दिया गया होता है, उसके सामने चार गोले दिए होते हैं, ए बी सी डी लिखा होता है। जो आपका उत्तर सही है उसको पेंसिल से या ब्लैक पेन से जो आपकी निर्देशिका में उसमें क्वेश्चन बुकलेट में ये लिखा होगा उस निर्देश के अनुसार, उसी इंस्ट्रक्शन के अनुसार आप ओ एम आर भरेंगे। कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। दो घंटे का को करिकुलर वाला एग्जाम होगा। इसके अलावा जितने भी एग्जाम हैं वो 75 मार्क्स के होंगे फॉर थ्री आवर्स एंड तीन टाइप के, section A, section B, section C में डिवाइड होगा। Section A very short, section B short type question and section C long type question. अब भी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी से उसके परीक्षा पैटर्न से, एग्जाम पैटर्न से रिलेटेड आपके जो भी सवाल हैं कमेंट बॉक्स में छोड़ जाइए। बाकी यूनिवर्सिटी से संबंधित सही और सटीक जानकारी आपके क्वेश्चंस के अनुसार हमेशा आप तक हम लाते रहे हैं, इन फ्यूचर भी लाते रहेंगे, तो इसके लिए स्टे ट्यून्ड रहिए the university connection. धन्यवाद, नमस्कार।